हेलो प्यारे बच्चों, आपके सामने ये वीडियो मैं इसलिए लाया हूँ आपको बताने के लिए कि भाई किस तरह हमें लाइव क्लासेस अटेंड करना है। सबसे पहली बात तो हमें दो ऐप हमारे पास होना ज़रूरी है। पहला व्हाट्सअप ग्रुप, अभी नया व्हाट्सअप ग्रुप बना है। यस, आप इंश्योर करिए कि आपके क्लास के टीचर ने आपको उसमें ऐड किया है कि नहीं किया है, ठीक है। अब आप व्हाट्सअप ग्रुप में ऐड हैं। दूसरा, आपके पास गूगल मीट होना चाहिए जो कि आपको एंड्रॉयड प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है। कितनी ऐप होनी चाहिए? दो। पहला व्हाट्सअप ग्रुप, दूसरा गूगल मीट, ठीक है। तो देखिए मैं एक बच्चा हूँ मान लेते हैं, और मैं एक क्लास में ऐड हूँ। ये रहा मेरा क्लास है, मैं इसमें ऐड हूँ, ठीक है, मैं ऐड हूँ इस क्लास में, ओके। तो अब मैं इस क्लास में ऐड हूँ, यस। तो इसी क्लास में क्या होगा, लिंक आएगा। जैसे मान लेते हैं आज मंडे है, फॉर एग्जांपल आज मान लेते हैं कोई एक दिन है, तो उस क्लास में क्या होगा, लिंक आएगा। पहले पीरियड का लिंक आएगा, जैसे यहाँ पे आया है आप देख सकते हैं, ये फर्स्ट पीरियड का लिंक है, ये सेकंड पीरियड का लिंक है, ये थर्ड पीरियड का लिंक है। तो ऐसे ही ये लिंक आते जाएंगे हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में, टीचर भेजता जाएगा, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में वो लिंक आते जाएंगे। एक दिन में कितने पीरियड होते हैं? टोटल एट होते हैं, यस। पहले चार और रिसेस के बाद में चार, याद रखना है, बीच में रिसेस भी होता है। तो वो लिंक आते जाएंगे, आपको उन लिंक पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लिंक पे क्लिक करते हो, जैसे ही आप लिंक पे क्लिक करते हो, आप गूगल मीट की मदद से टीचर के साथ जुड़ जाएंगे, टीचर के साथ जुड़ जाएंगे। और जुड़ने के बाद क्या क्या करना है, इन कॉल मैसेज में जाकर, इन कॉल में मैसेज में जाकर आपका नाम टाइप करना है, ठीक है। याद रखना है आपका वीडियो, आपका माइक म्यूट रखना है, बंद रखना है, जब तक कि सब्जेक्ट टीचर आपको ना कहे तब तक। तो इस प्रकार हम हमारे क्लासेस लाइव अटेंड करने वाले हैं, ठीक है ना। तो जो भी क्लासेस होंगे उनका जो लिंक होगा वो आपके व्हाट्सएप ग्रुप पे आएगा, कैंपस पे नहीं जाना है किसी को भी, ठीक है। कैंपस को साइड में रख दीजिए, सिर्फ गूगल मीट और व्हाट्सएप ग्रुप, इन दोनों की मदद से ही हमें लाइव क्लासेस कंडक्ट करने हैं, ठीक है ना। दूसरी बात कि टीचर, जिस सब्जेक्ट टीचर ने आपको पढ़ाया है वह क्वेश्चन आंसर, कोई होमवर्क भी आपको आपके ग्रुप में सेंड कर देगा। जैसे देखिए यहाँ पे देख रहे हैं, ये होमवर्क सेंड किया टीचर ने, क्लास लेने के बाद होमवर्क सेंड किया है, या क्वेश्चन आंसर जो भी होगा टीचर सेंड करेगा, और आपको भी वो टाइम टू टाइम कंप्लीट करना है, ठीक है ना, टाइम टू टाइम कंप्लीट करना है, ओके, ठीक है। मान लेते हैं तो ऐसे ही पूरे दिन आपका कार्यक्रम चलता रहेगा, जो भी आपका टाइम टेबल है उसके हिसाब से फॉलो करना है और आप के क्लासेस होते रहेंगे। क्लासेस के लिए याद रखना है कहीं और नहीं जाना है, आपके ही व्हाट्सएप ग्रुप पे लिंक आएगा, उस पर क्लिक करेंगे, गूगल मीट के हिसाब से ज्वाइन हो जाएंगे। वीडियो और माइक माइक ऑफ रखेंगे, टीचर जो समझा रहा है समझेंगे, कोई डाउट है तो वीडियो माइक ऑन करके पूछ लेंगे, ठीक है ना, बस, बाकी और कोई चीज़ नहीं। तीसरा, अटेंडेंस देना भूलना नहीं, ठीक है। दूसरी बात ये कि टीचर जो आपको होमवर्क दे रहा है वो होमवर्क आप जिस भी बुक में करते हो वो आपको दो बनानी है। कैसे? जैसे मान लेते हैं अगर मैं इंग्लिश का टीचर हूँ, मैंने आपको होमवर्क दिया है, ठीक है, तो इंग्लिश होमवर्क की नोटबुक कितनी बनानी है? दो, ताकि अगर एक मेरे पास करेक्शन में है तो एक आपके पास रहे वर्क कंप्लीट करने के लिए। सी डब्ल्यू की नोटबुक भी है तो कितनी होनी चाहिए? दो। अगर एक मेरे पास टीचर के पास करेक्शन के लिए आपने दिया है तो एक आपके पास होना चाहिए दूसरा लिखने के लिए। अब ये बुक्स देना कब है? तो सैटरडे टू सैटरडे, हर सैटरडे, एवरी सैटरडे हमारी एक्टिविटी पीरियड्स होते हैं। यस, उस एक्टिविटी पीरियड में पेरेंट्स या बच्चा जो भी है वो बुक लेके आके सब्जेक्ट टीचर को या क्लास टीचर को दे सकता है। अगले सैटरडे आके वह चेक की गई जो बुक है वह आप ले सकते हैं और दूसरा जो बुक आपने कंप्लीट किया है वो जमा कर सकते हैं। तो ऐसे हमें काम करना है, ठीक है। बच्चों को भी याद रखना, ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो आप लाइव क्लासेस अटेंड करें, ठीक है। तीसरा, जो भी वर्क टीचर आपको दे रहे हैं वो वर्क आपको कंप्लीट करना है टाइम टू टाइम, ठीक है ना। इतनी जानकारी आप तक क्लियर है, ठीक है। याद रखना है पेरेंट्स को भी अगर अगर कुछ तकलीफ़ है या किसी बात की जानकारी चाहिए तो याद रखिए, देखिए आपका, आपके पास एक ग्रुप है, उस ग्रुप में एक टीचर है, आपके बच्चों का क्लास टीचर, उससे ही आप सबसे पहले संपर्क करें, उससे ही जानकारी आप प्राप्त करें। इन केस अगर आपके उसके साथ कांटेक्ट नहीं हो सकती तभी आप मुझे कॉल या फ़ोन या मैसेज करें, ठीक है। बस इतनी जानकारी आप तक देनी थी।